नमस्कार दोस्तों आप देखरें क्लाउन टाइम्स ब्रेकिंग यूट की खास खबर अब खबरें विस्तार से आज हम बात करेंगे धर्म और अध्यात की नगरी कासी में रथियत्रा मेले के तीसरे यानि अंतिम दिन दोपहर में भगवान जगनात का रत खिचने के लिए हजारों की संख्या भगत उंपर पड़े बताते कि गुरुवार 22 जून को रथ्यात्रा मेले में भगवान जगनात का अंतिन दर्शन करने के लिए आस्था का ऐसा जंस सहलाब उमर पड़ा कि देर रात्री तक सड़क के दोनों तुरक तिल रखने की जगा नहीं रही मैं क्लाउन टाइम्स के दर्शकों को बताना चाहता हूँ कि मेले में पहुंचे भग जगनात स्वामी नैन पथगामी भवत में का मन में भाव लिए भगतों ने भगवान को हिर्दय में ब्राजने की कामना के साथ रथ्यात्रा मेले के अंतिन दिन भगवान का रथ खिचने ह प्रतिक सध्धालू के मन में यही भाव था कि प्रभु नैनों की राह में हमारे हिर्दय में बिराजमान हूँ हर भगत प्रभु चरणों को इसपर्ष करने की कामना से मेले छित्र में पहुंचाओ रथ के इसपर्ष के साथ ही भगवान के चरण रज की अनुभूत के बताते चली कि गुरुवार को दोपहर में भगवान जगनात का रथ खिचने के लिए भक्त गड़ उम्रे किसी ने पहिये पर जोड लगाया तो किसी ने रथ में बढ़ा रस्षे को तान कर रथ आगे बढ़ाने के रस्म निभाई नाथों के नाथ से प्रेम का अटूर प् पहुचा आप देख सकते हैं गुलाब और बेले की कलियों से भगवान को बेहत खुप्सूरत तरीके से स्रावट की गई है दोपहर बारा बजे रथ को खीच कर यूनियन बैंक आफ इंडिया के पास बिराजमान कराये गया इसके पुरु प्रातर पांच 11 बजे पुजारी नौ बजे भगवान को छोंका, मूंचना, पेडा, गुल और खार सारी नीवू और तुलसी मिस्रित सर्वत का भोग अर्पित किया गया दोपहर में पट बंद कर दिये गए अपरां तीन बजे से चार बजे के बीच स्रिंगार यूंग आरती के बाद दर्शन आरंभ हुआ जो देर रात्री तक चलता रहा, रध्याप्रा मेले के अंतिन दिन नान खटाई की खोब भिक्री हुई, मेले में आयोए सद्धालों की सुरक्षा के मद्दी नजर भारी संख्या में पूलिस बल के जमान तैनात रहे, साथ ही उनके सहयोग के लिए समास सिवा सोसाइटी के अंध्यक्ष, इंद्र कुमार मौर के कुसल नितित में राहु के स्री सहित दरजनों कारकरताओं ने धन विस्तारक यंत्र के माध्यम से मेले को सकुसल संपन कराने में प्रसाशन का विशेष सहयोग किया